जीवन के अंजान सफर में हाब कई थे अपनी नजर में लेकिन राह में चलती चलते कितनी रिष्टे तूड़ गए हैं कितनी आंगन छोड़ गए हैं कितनी आंगन छोड़ गए हैं सुख दुख जैसे कोई समंदर जखम है गहरे जिनके अंदर जिन पे भरोसा था इस दिल को वो हम दम दे रोड़ गए कितनी आंगन छोड़ गए हैं कितनी आंगन छोड़ गए हैं आंगन एक ऐसे मुस्लिम घराने की कहानी है जिसने शुरू में जागीरदाराना खुशाली का दौर देखा था हालात के साथ जागीरदारी खत्म हो गई मगर रहन सहन में वही पुराना ठसा बरकरार है आंगन की कहानी दूसरी जंग अजीम से जरा पहले शुरू होती है और आजादी के बाद अंजाम को पहुंसती है आंगन असल में इनसान और इनसान के दर्मियान उस अजली कश्मकश की कहानी है जिसमें महबत और नफरत की धूब चाहं एक दूसरे से आँख मिचौली खेलती है ये मजहर खान है अंग्रेज सरकार के मुलाजिम है मगर हमेशा अंग्रेजों के खिलाफ बातें करते है भगत सिंग और चंज शेकर आजाद की पैरवी करते है मिजाज में तेजी और गुसा है यहां तहसील मिर्जापुर में उनका तबादला हुआ है ये हाजरा बेगम है मजहर खान की बीवी तुनक मिजाज और मुफट अंग्रेजों की तरफदार हैं क्योंकि उनके भाई आमिर खान ने एक अंग्रेज में से शादी की है ये तहमीना है मजहर खान और हाजरा की बड़ी बीटी संजीदा मिजाज अपने फूफिजाद भाई सफदर से प्यार करती है मगर चुपके चुपके उम्र 24 बरस ये आलिया है तहमीना की छोटी बहन और सब की चहेती अलीगर से अदीब फाजिल की डिग्री ली है अंग्रेजी भी जानती है उम्र यही 20-22 ये सफदर है मजहर खान का यतीम महाजा बच्पन से इसी घर में पला बढ़ा है दिल ही दिल में ये भी तहमीना से महबत करता है बेरोजगार है उम्र 30 के करीब हाजरा वेगम इस से चुड़ती है और बाद बाद पर ताने देती है ये अजीजन है इस घर की नौकरानी तेज दर्रार, काम में होश्यार पहले कुछ महीने किसी अंग्रेज के यहाँ नौकरी करती सी अकसर उसके खिस्से सुनाती है उम्र यही 30 पर 30 साल ये एक कुसुम है मजहर खान के दोस्ट और पडोसी सोहन राय की बेटी कुसुम बाल विद्वा है हाजरा बेगम उसे पसंद नहीं करती उसे किताबें पढ़ने का शौक है अकसर आलिया को किताबें ला कर देती है चाचा जान, आदाब आदाब आओ बिटा, बैठो, नाश्टा करो शुक्रिया, मैं कर चुकी हूँ पिता जी ने कहा है कि शाम को उनके साथ पंडित सुंदरलाल जी भी बैठक पे पदा रहे है अच्छा, अच्छा अरे, दफ्तर का वक्त हो गया है आज दफ्तर में मेरा पहला दिन है कहीं देड़ ना हो जाए सफदर्मिया देखो, रिक्षा है कि नहीं? जी, मामुचा पैठो तुसही यह प्रेमचंद की नॉवल है, गोदान तुमने मांगी थी ना? श्युक्रिया, गुसंदील अच्छा, चलते है अरे, थोड़ी देट तो ठैरो नहीं, शाम को आंगे अबे नुभेले बढ़ना बंद करो, इससे अखलाग खराब होते हैं समझी? अम्मी, किताबे पढ़ने से अखलाग सवर्ते हैं खराब नहीं होते क्यों, अब्बू? हाँ मिटा, तुम ठीक कहती है आप इने लड़कियों को सर पे चढ़ा रखा है एक है जो दिन रात किता वो में घुसी रहती है और दुसरी उस हिंद वानी के साथ खुसर फुसर करती रहती है मुझे दुसके स्ताई से भी चोड़ है अम्मी, आप कुसुम दी से इतना चिर्ती क्यों है? क्योंकि वो बीवा है वो भी बाल भीद्वा और बेवा है मनुस होती है, मनुस समझी? अम्मी, आपको कुसुम के बारे में ऐसा नहीं कहना चाहिए बेगम, वो एक मज्लूम लड़की है उसके साथ तो तुम्हें हमदर्दी होनी चाहिए मामुजान रिक्षा आ गया बार चलो बेटा आपको कितनी बार का है दफतर जाने के लिए कम से कम सूच सिल्वा लीचे वगर आपके कान पे जूरेंगे तब ना मैंने भी तुमसे कितनी बार का है मैं मरते मर जाओंगा लिकिन अंग्रेजी लिबास नहीं पहनूगा नहीं पहनूगा और अगर पहल लेंगे तो कौन से आपके शान में जुपते पड़ जाएंगे जी ये लिफाफा आसिफ खान साब को देदे लें जी मामो जान खुदा हाफिज खुदा हाफिज ये बड़ा अच्छा हुआ आदिलपूर में तो पैदल दफतर जाते थे यहां कम से कम निक्षा तो है यह सब अंग्रे सरकार की महजारी है लेकिन तुम्हारे अभू माने तब ना उनकर तो तेशवक्ति का भुद सवार है मालूम ने आजादी मिलते ही उनकी पगड़ी में कौन सब सुर्खाव का पढ़ लग जाएगा अरे यह सब तो नेहरू गांदी की कारस्तानिया है और देख लेना एक दिन यही लोग यही लोग मुल्कों बरबाद करके छोड़ें के लेकिन तुम्हें नेंकी बातों में मत यह, यह, यह लटिक्के यहां चलीएगे? यह, बैवा! जी, सर. पांडे जी गो बेजो. जी, सर. बूद मॉर्निंग, सर. बूद मॉर्निंग, पांडे जी, यह रॉयल कंस्ट्रक्शन की फाइल यहां एक माह से दूल क्यों चाट रही है? सर, गेड़ मां से यह कुरसी खाली थी. अब आप आगे हैं तो दस्तकत होते ही इसे आगे पढ़ा दिया जाएगा. इसे फॉरण बेज़ दो. जी. और इसके अलावा जितनी भी फाइले बाकी हैं, उन पर मेरे दस्तकत कराओ, और उने भी बेज़ दो. जी. और याद रखिए, कि दफ्तर अंग्रेजी सरकार का जरूर है, मगर यह मुल्क हमारा है. हम अंग्रेजी सरकार के जरिये अपने ही मुल्क के खत्मत कर रहे हैं. और एक बात, यह मलिका आलिया की तस्वीर यहां से अटा कर कहीं हॉल में टंगवा दीजे. वरना यह हमें घूपती रहेंगी और हम कोई काम नहीं कर सकेंगे. मैं अभी इसका बंदोबस्त कर दूँगा, सर. आप फिक्र ना कीजिए. शुक्र कितनी आंगन छोड गए हैं. कितनी आंगन छोड गए हैं. प्रणाम बीबी जी. प्रणाम, मंगलू भेया, तुम यहां रहते हो? जी बीबी जी, सरकार की तरफ से कौटर दिया गया है. बीबी जी, अगर आपको किसी चीज की ज़ुरत हो, तो जरूर बताएगा. जी जरूर, बताओंगी. प्रणाम बीबी. प्रणाम. अरे आलिया, तुम इतनी उदास उदास क्यो हो? यहां खुश होने के लिए रखा ही क्या है? उचाड उचाड बस्ती, ना बाग ना अमराई. आदिलपुर में कितना मज़ा आता था, बाग में घुजकर केरियां तोड़ी जाती और पानी में बैटी भैसों को धिले मारे ज अची है. यहां भी बाग है, तालाब है, मंदिर है, मस्जिद है, सब कुछ तो है. अब वो देखो, मस्जिद का मीनार नजर आता है ना? कितना अच्छा लगता है? ऐसा लगता है जैसे सर उठाए आसमान से बातें कर रहा है. और गाम के बाहर आम के, जामून के, पीपल के बड़े बड़े दरख थे हैं. अरे वैसे भी इस वक्त तो बाहर का मौसम है ना? तो आमों पर खूर आया हुआ. मैं अपनी आखों से देख कर आया हूँ. तो मुदास मत हो, यहां भी सब कुछ है. आलिया, अब मुस्करा भी दो ना? देखो, शाम के वक्त उदास रहने से ना, रात में बुरे-बुरे खाब आते हैं. अच्छा, यहां बजार तो है ना? हाँ, है ना? बहुत बड़ा बजार है, वहां सब कुछ मिलता है. सब्दर भाजान, देखिए ना, हमारे सेंडल तूट गई है, पुरानी हो गई है. चलिए ना, बजार चलते हैं, मुझे न अच्छा, अरे वो तो होगे ही, उन्हें भी तो दुपट्टे लेने हैं, चलिए. पर, मुमानी जान इजास्त देंगी? अब चलिए तो. अलिया, अरे? अरे? बुलाना लगे. अम्मी, अम्मी, मैं आवर बाजी बसार जा रहे हैं. क्यों? मुझे सैंडल लेनी हैं, और बाजी को दुपट्टे. तुम दोनों अखेली बजा जाओगी? अरे? अरे? शाम का वक्त है? नहीं बसती नहीं लोग? क्यों रास्ता भटक गई तो? ना, बबबना, मैं इजास्त नहीं दूगी. अम्मी, हम क्या छोटी बच्ची हैं, जो रा जाएगा. अम्मी, हम खरीदारी करने जा रहे हैं, किसी मुहीम पे नहीं जा रहे हैं. क्या हुआ, बिटू? कौन जा रहा है मुहीम पर? देखिए न, अबबू, मैं और बाजी बजार जाना चाहती हैं, और अम्मी मना कर रहे हैं. अरे, जाने दोना, बेगम. क्यों मना कर जाएगा. अरे, आप समझते नहीं है? लडकियों के लिए सेर सपाटे की आता अच्छी नहीं है. क्यों? सेर सपाटे का हग सिफ लडकों का है. बेग तो, बहाग गुस्ताख होती जा रहे हैं तुम. अबबा, समझाई नाम मे को. अरे, जाने तो बेगम. क्यों बात का बतं मे ही है. ठीक है. जाओ. शुक्री, अबू. आपके लाड के वज़े से ना, ये दोनों बिगड़ते जा रहे हैं. अरे, बेगम. अब वो बड़ी हो गई है. छोटी-छोटी बातों के लिए उन्हें टोका मत करो. हम बैठक में जा रहे हैं. चाय नाश्ता बिजवा देना औ है. अच्छा मी, हम चलती हैं. अखीक है. और सुनो. जी. बजार में चेहरों पर नकाब डालेना. जी अच्छी बात है. अजी सान. अजी सान. अजी सान. चाय नाश्ते की तयारी करो. बैठक में नेता लोग तश्रिफ नाए है. खांसाब. ये पंडिस तंदर लाजी है. आरे समाजिद केंद के संस्थाफद. आपसे मिलने के ख्वाहिश मनते हैं. नमस्कार खांसाब. नमस्कार. राय साब आपकी बड़ी तारीफ करते हैं, खांसाब. इसलिए मैंने सोचा क्यों आपके दर्शन कर लें. अरे भई, राय साब तो पुदी नेक इनसान है. ये तो बुरों को भी अच्छा ही कहते है. बुरों को नहीं खांसाब, बड़ों को. ये तो आपकी जर्रा नावादी है जनाब. अच्छा जी बताएं, आज आज आफिस में पहला दिन कैसे गुजरा? अच्छा गुजरा. स्टाफ अच्छा है. बस एक कमी थी. जाते ही हमने उसे दूर करवा दिया. हो क्या? हमारे कैबिन में मलिका विक्टोरिया की तस्वी तंगी हुई थी. हमने जाते ही कैबिन से उस तस्वीर को अटा दिया. इसका मतलब कि आप अंग्रेजों की परच्छाई भी बरदाश न इल्कुल नहीं. अंग्रेज को देखते ही हमारा खुन खौलने लगता है. मुआफ करिएगा खान साथ. एक बात हमारी समझ में नहीं आई. आप अंग्रेज सरकार की नौकरी करते हैं. फिर अंग्रेजों से बेजारी का मतलब? बंडे जी, आपकी बात दुरुस्त है. लेक उने हम जिस तरह चाहें खर्च करें. और सच पुछी, तो नौकरी रोजी रोटी की मजबूरी है. वरना हम भी कहीं बंडाल कर भगत सिंग की तरह अभी तक फासी पर चड़ गय होते हैं. इसका मतलब आप गांधी जी के नहीं भगत सिंग के भक्त हैं. हम गांधी जी की न अगर आपके अंग्रेज अफसरों को आपकी इंस तरगर्मियों का पता चल जाए, तो उनका रद्धे अमल क्या होगा? कुछ-कुछ तो उने पता है. इसलिए कभी-कभी मेमो देते हैं, कभी मेनमेक निकालते हैं, और कभी-कभी तो तबादला करवा देते हैं हमारा. अब पिछले दो साल में तीन बार तबादला करवा चुके हैं हमारा. इसलिए हम भी तैक कर चुके हैं कि वक्त आने पर बता देखना है जोर कितना बाजवे का दिल में है अबाटो बाटो वाटो आए लाए लाइए अश्ब ऑटो बातो में हम जिस काम के लिए है आय ते बात तो रहेगे परमाईए आपको एक फश्च ख़बरे देने हैं मैं मुंतजर हूँ आप तो जानते हैं हमारी बेटी कुसम बाल विलबा है जी जानता हूँ उसी के उनर विबा के ख़बर देनी थी लेकिन राइसाब आपके समाज में तो दूसरी शादी मना है किन्तों हम लोग आरेस समाजी है सुन्दर लाल जी हमारे गुरु है इनका फर्मान है कि आरेस समाज के दस्तूर के मताबिक वाल विद्वा या विद्वा का पुनर विवा हो सकता है इन्होंने कुसम के लिए एक ललका देखा है और बहुत यल्दी कुसम का पुनर विवा आरेस समाज मंदिर में संपन्द होगा आरेस समाज आपको इसमें शरीक होना है राय साब इस ख़बर को सुनकर हमें तो ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कुसम की नहीं हमारी अपनी बेटी की शादी हो रही है मेश की मुबारक बाद कुबूल कीजिए कितनी आंगन छोट गए है कितनी आंगन छोट गए है खुदा जूट ना बुलवाये मालकिन पर साब बाहदूर और उनकी मेम साब हर रोज शाम को खलब जाया करते और तीन घंटों तार तॉम की देखबाल मेखोद किया करते तॉम भी ऐसा ना कि दिन भार उचलकूत करता रहता कभी छी छी ची कभी सूसू पर में टॉम की सफाई का इस तरह से ख्याल रखती कि मालकिन पे मुझसे खुश हो जाती तॉम बड़ा घुल मिल गया था मुझसे अगर मेना दिखो ना तो कोनों कुद्रों में मुझे ढूंडता फिरता अच्छा तो रंगी गोरा होगा उसका इतना गोरा रंग की हात लगाओ तो मेला हो जाए एकदम अंग्रेज बच्छो जैसा तो बात ही बहुत करता होगा आपकी जूती मेरा सर मालकिन आपी बताएए बला कुद्टे का भी बात करते हैं अच्छा तो वो कुद्टा है हाँ, तॉम हुनका कुद्टा था प्यार से उसे वो तॉमी पुकारते थे अरे आगे तुम लोग आओ बैठो अम्मी बताएए ये देखिए कैसे खुबसूरत सेंटी है नए डिजाइन के हैं अच्छे तो है मगर एडियाँ ज़रा उच्छी है अम्मी ये देखिए, मेरे दुपट्टे अरे बाजी, दुपट्टे ऐसे नहीं दिखाते अम्मी अम बताएए, कैसा है दुपट्टा? हाँ, बहुत अच्छा है अच्छा ए, तुम्हारे इस थैले में क्या है? जी वो एक कुर्ता है कुर्ता? अभी पिछली यीद पर एक कुर्ता खड़ जा था छेड महिने भी नहीं हुए, फिर नहीं कुर्ता ले आए पैसे के पेर पी उखते है चारा निंकी कमाई नहीं, तोला आने का खड़्चा तुम्हारे नहीं जरते वर तु देखों इनके अम्मी, आप सब्दभायजान से इतना चिर्ती क्यों है और ये कुर्ता उन्हें मेरी ही परमाईश पे लिया था अरे तीस में गलुत क्या कह रिया है देखते नहीं, सारा दिन घर में पड़ा, चार पाई तोड़ता रहता है मुझे तो उसके लच्छन ज़रा भी नहीं पसंद किसके लच्छन पसंद नहीं है बेगम आपके लाडले भांजे के, और किसके? क्यों? या किया उसी? अरे उससे आता ही क्या है, जो कुछ करेगा ताली मदूरी, ना हाथ में हुनर, ना पास्में टिक्री आप तो कहने को इतने बड़े आफसर हों लेकिन आज तक आज तक एक नौकरी नहीं दिला सके उसे इतनी लंबी बिमारी से उठाय है वो, उसे सुड़ा आराम करने दो फिर उसे अलिगड भेज देंगे ताली मुकमल करने के लिए बस आपकी इन ही बातों ने उसे निकट्यों बना रखा है बस बहुत हो गया, जो खाना लगा खुख लगी है कोई शिकायत है ना किना है जो भी नसीब से हमको मिला है बाहरे बाहरे खुश है लेकिन अंदर अंदर तोड़ गए है कितनी आंगन छोड़ गए है कितनी आंगन छोड़ गए है